नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक यादव फिर आज एक नए टॉपिक के साथ, जैसे कि आप और आपके पेट अच्छे होंगे। तो जैसे कि जो आज का टॉपिक है वो थोड़ा अच्छा टॉपिक है आज, तो ध्यान से सुनिएगा। तो जैसे कि जो आज का टॉपिक है वो है कि अगर आपका रैबिट एक दिन हो गया और कुछ नहीं खा रहा, दो दिन हो गए तो कुछ नहीं खा रहा है, तो ऐसी क्या दिक्कत है कि वो कुछ भी नहीं खा रहा है, ना कुछ पी रहा है, तो किस वजह से ऐसा हो रहा है? तो ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। एक तो जैसे अभी तो एक मौसम चेंज हो रहा है इसलिए हो सकता है, क्योंकि पहले सर्दियाँ हो रही थी, अब गर्मी हो गई है, तो उसको हीट लग रही हो, तो आप उसको एक बार पानी भरपूर दीजिए और इवनिंग के टाइम पे उसको हरे में कुछ भी दे सकते हैं आप। मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा आप हरा चारा जो आता है ताज़ा वो, या फिर आप खीरे वगैरह या ऐसी कुछ दीजिए जिसके अंदर पानी की मात्रा ज़्यादा हो। और उसको अब आप ऐसी ठंडी जगह पर रखिए या फिर पंखा वगैरह चलता रहना चाहिए उसके आसपास में, कि आ, आसपास में हवा का जो फ्लो है अच्छा बना रहे, कि कोई बंद कमरे में ना हो। जैसे कि आप सर्दियों में रखते थे उसको ऐसे अभी बिल्कुल नहीं रखना है, उसको वेदर के हिसाब से चेंज करते रहना है। और जो आप उसको रैबिट फूड देते हो वो देखिए उसके अंदर क्या-क्या क्वांटिटी मिली हुई है, तो उसको भी चेंज करने की ज़रूरत है। आप थोड़ा इस चीज़ का ध्यान रखिए। और आप लिवर 52 ज़रूर पिलाइए, हफ्ते में कम से कम 3 बार तो आप उसको लिवर 52 दीजिए, जिससे उसका डाइजेशन और अच्छा बना रहेगा। और आज का टॉपिक यही था। धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा।